नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, tula rashi वाले जातकों को बता दें कि आज शाम पाँच बजे यानी 20 अप्रैल की शाम पाँच बजे tula rashi वाले जातकों के जीवन में दरअसल दुर्लभ संयोगों का निर्माण होने वाला है तथा पवन पुत्र हनुमान जी की कृपा से कुछ ऐसे महत्वपूर्ण घटनाएँ आपके जीवन में होने वाली हैं, कुछ ऐसे बड़े परिवर्तन होंगे, कुछ ऐसी घटनाएँ होंगी जिनसे कि आपके जीवन की सारी की सारी समस्याओं से, दुख तकलीफों से, आर्थिक तंगों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में बढ़ोतरी की प्राप्ति होंगी। पवन पुत्र हनुमान जी की कृपा से आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे और आपकी जिम्मेदारी में, पद प्रतिष्ठा में, आर्थिक स्थिति में बदलाव की प्राप्ति भी आपको मिलने वाली है। आपके जीवन की सारी की सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलने वाला है। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपका आने वाला समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। दरअसल आप लोगों के जीवन में दुर्लभ संयोगों के निर्माण के कारण आपको बहुत ही बड़ी सफलता मिलने वाली है। विद्यार्थियों को इस समय शिक्षा के क्षेत्र में सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होंगी। सूर्यदेव की कृपा से आपके सभी मुरादें पूरी होने की संभावना बन रही हैं। आपको अपना खोया हुआ सच्चा प्यार भी पुनः वापस मिलने वाला है। प्रियजनों से मुलाकात सुखद रहेंगी। रोजी रोजगार को लेकर आपके मन में सारे के सारे नए प्लान आने वाले हैं। आप अपने घर की जरूरतों को समय से पूरा करने में सफल होंगे। आपको किसी पारिवारिक समारोह में जाने का मौका मिल सकता है। आपको किसी वाद विवादों से बचने का प्रयास करना होगा जो आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। जीवन साथी के साथ तमाशा बनाने से बचने का प्रयास करने होंगे। मित्रों, घर की जरूरतों के साथ तालमेल बनाने की जरूरत रहेंगे। आप लोगों का ऑफिस में स्थितियां भी अनुकूल रहने वाली हैं। पवन पुत्र हनुमान जी की कृपा से आपका कॉन्फिडेंट बड़ा रहेगा। आप हर क्षेत्र में उनका सहयोग पाकर जीवन में काफ़ी प्रसन्न होंगे। आपका कॉन्फिडेंट अच्छा रहेगा। प्रेमी प्रेमिका के संबंध मजबूत होंगे और बहुत ही मधुर होंगे। व्यापारियों को व्यापार में अच्छा खासा फायदा भी प्राप्त होगा। आप लोगों को बड़ा धन लाभ प्राप्त होंगे। कार्यस्थल में बड़े अधिकारी भी आपके कार्यकुशलता से काफ़ी प्रसन्न होंगे। आपके रुके हुए कार्य भी तेजी पकड़ सकते हैं। आपकी आय और नौकरी में पदोन्नति मिलने के योग प्रबल रहेंगे। आर्थिक प्रगति के योग भी बहुत ही आसार दिख रहे हैं। मित्रों, tula rashi वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों को इस समय अचानक से गाड़ी, बंगला, पैसा, प्रॉपर्टी के साथ साथ धन की प्राप्ति भी होने वाली है। आप लोगों को बिजनेस करने वालों का आने वाला समय सौभाग्यशाली रहेगा। पारिवारिक समस्याओं का अंत होंगे। घर में नए आभूषण और वाहन खरीद कर ला सकते हैं। अच्छे कार्य आपको समय पर होता हुआ देखने को मिल सकता है।
व्यापारिक क्षेत्र में भागीदारों के सहयोग से अच्छा मुनाफा मिल सकते हैं। वहीं विद्यार्थी वर्ग के लोगों को प्रतियोगिता परीक्षा में अच्छा नतीजा भी प्राप्त होगा। आपके द्वारा किए गए पुराने कार्यों का परिणाम अब आपको मिल सकता है। आप अपने करियर में निरंतर आगे बढ़ सकते हैं और नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। आप अपने प्यार को प्रपोज कर सकते हैं, जिसमें आपको सफलता अवश्य प्राप्त होंगी। आपको किसी छोटी मोटी यात्राओं पर भी जाना पड़ सकता है और किसी कार्य में आ रही अड़चनें दूर हो जाएंगी।
आपका आने वाला समय आपको धन दौलत की प्राप्ति करवाने वाला है तथा कार्य क्षेत्र में भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से बड़ा परिवर्तन होने वाला है। इसके साथ ही बड़े चमत्कारों की प्राप्ति भी आप अपने जीवन में करने वाले हैं। आप अपने दुख तकलीफें, समस्याओं से, संकटों से और आर्थिक तंगियों से भी छुटकारा पा सकते हैं। आपके सोचे हुए कार्य अवश्य पूरे होंगे। आप लोगों को धन दौलत की प्राप्ति होगी। नौकरी में बदलाव के साथ आर्थिक लाभ भी आपको प्राप्त हो सकता है तथा आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे। जमीन से लाभ हो सकता है। आपको संतान से सुख मिलेंगे। मूल्यवान सामान भी आपको मिल सकते हैं। धन के लेन देन में आपको नकदी करने से बचने का प्रयास करने होंगे। भाग्य एवं धन की वृद्धि हो सकते हैं। आय में वृद्धि होंगी। वहीं व्यापार में आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। आपके पराक्रम में शौर्य में वृद्धि होगी। कारोबार में लाभ हो सकता है। आर्थिक निवेश भी आपको फायदेमंद होंगे। धन संबंधित कार्यों को पूरा कर सकते हैं। मानसिक शांति की तलाश आपको करनी होगी। आपके सेहत में सुधार होंगी। आप किसी लंबी बीमारियों से निजात पा सकते हैं। आने वाला समय धन कमाने के नए नए साधन दे सकता है। फालतू के खर्चों से राहत मिल सकती है। आपके जीवन में चल रही सभी प्रकार की परेशानी का अंत होंगे। खुशियों की बहार होंगी। धन या स्कृति में वृद्धि होंगी। पारिवारिक जीवन भी आपका सुखमय रह सकता है। आपके दिमाग में बड़ी बड़ी योजनाएं आ सकती हैं। आपका रुका हुआ कार्य भी पूरे होंगे। आप अपने जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी को हासिल कर सकते हैं। धन लाभ होने के साथ साथ व्यावसायिक प्रतिनिधियों की शांति मिल सकती है। आपका मन काफी प्रसन्न होंगे। संतान के विवाह से किए गए प्रयास सफल होंगे। आप अपनी जिम्मेदारी को समझ सकते हैं। आप अपने गृहस्थ जीवन को सफल बना सकते हैं। वहीं आप अपनी बातों को दिल से ना लगाएं। आप अपने रोजगार के साधन में बढ़ोतरी करने की अवश्य कोशिश करें। आप अपने कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ा परिवर्तन कर सकते हैं। आपके जिंदगी में कई सारे बदलाव होने वाले हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं सफल होंगी। आप अपने जीवन में उतनी ही तेजी से प्रगति करते हैं। सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में किए गए प्रयास सफल होंगे। आपके सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आपको अचानक किसी दोस्त से बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं, जिनसे आपका मन प्रसन्न होंगे। आपके ऊपर भगवान भोलेनाथ जी की कृपा दृष्टि सबसे अधिक बनी रहेंगी। भगवान भोलेनाथ जी का नाम लेकर जो भी कार्य करेंगे, जीवन साथी के साथ चल रही गलतफहमियां।
दूर हो सकती हैं, आपके रिश्ते मजबूत होंगे, काम के सिलसिले में आपके किए गए प्रयास निर्णय भी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। साथ काम करने वाले लोगों की पूरी सहायता होंगी। पारिवारिक जीवन में आपको खुशियां रह सकती हैं। भगवान भोलेनाथ जी की कृपा से आपको संतान की तरफ से बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का समाप्त होंगे। क्रोध में आकर किसी भी प्रकार का कोई भी बड़ा फैसला न करें। आप अपने दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन कर सकते हैं। आपको कार्य क्षेत्र में रुके पड़े कार्य को पूरा करने के मौके मिल सकते हैं। आपके रुके हुए वर्षों से अटके हुए कामकाज और अनुसंधान सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपकी कुंडली में धन का द्वार खुलने वाला है, जिनसे कि आपका आने वाला समय बेहद ही शुभ, उत्तम और काफी शानदार रहने वाला है। आपको अपने जीवन में आप अपने स्वास्थ्य में परिवर्तन कर सकते हैं। पारिवारिक मामलों पर आप आसानी से कार्य कर सकते हैं। व्यापार के क्षेत्र में आपको कई बड़ी सफलताएं अर्जित करने में कामयाबी हासिल होंगे। आपका व्यापार कामयाबी की नई ऊंचाइयों को छुएगा। जितना आप दूसरों की भलाई के लिए कार्य करेंगे, उतनी ही तेजी से प्रगति करते हुए नई मिसाल को स्थापित कर सकते हैं। आपकी किस्मत बदलने वाली है। क्रोध में आकर लिया गया फैसला भी आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है, इसलिए सोच समझ कर आप अपने विवेक से कार्य करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। आपके जीवन में आपको सफलता अवश्य मिलेंगी। आपके जीवन के सभी परेशानी का अंत होंगे। आपके ऊपर भगवान भोलेनाथ की कृपा दृष्टि सबसे अधिक रहेंगी, जिनसे जीवन में आपकी परेशानियां भी हल हो सकती हैं। आप अपने व्यापार के क्षेत्र में कुछ कारणवश गिरावट भी देख सकते हैं, लेकिन इनसे आपको अधिक चिंतित करने की आवश्यकता नहीं है। महादेव जी की कृपा दृष्टि से आपका समय अनुकूल रह सकता है। आप अपने व्यापार के क्षेत्र में बढ़ते हुए सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपकी किस्मत चमकने वाली है। आप अपने रुकी पड़ी योजनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। आप अपने कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी को हासिल कर सकते हैं। इस समय अलग अलग क्षेत्रों से आपको काफी खास और काफी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होंगी।